बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा है कि सर जब हम आउटडोर पोर्ट्रेट शूट करते हैं तो वहाँ पर शैलो Depth Of Field को कैसे क्रिएट करते हैं पोर्ट्रेट्स को खूबसूरत बनाने के लिए, या फिर शैलो Depth Of Field को कैसे हम ज़्यादा मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा शैलो Depth Of Field है उसे हम ज़्यादा दिखा सकते हैं, या डेप्थ को जो है उसे हम एनहेंस कर सकते हैं आउटडोर पोर्ट्रेट्स के अंदर। तो बहुत ही अच्छा सवाल है ये। तो आज इसको हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कुछ सात आठ स्टेप्स के अंदर। तो अगर ये सात आठ स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो आउटडोर फोटोग्राफी है, स्पेशली जो आउटडोर पोर्ट्रेट्स आप लेते हैं, वहाँ पर आप खूबसूरत शैलो Depth Of Field वाले पिक्चर्स आसानी से ले पाएंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपसे सिर्फ यही कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत अच्छा एक हौसला मिलता है, और जब भी मेरा नया वीडियो आएगा तो आपको पता चलेगा कि आज मेरा नया वीडियो रिलीज। अब portrait photography में शैलो Depth Of Field को कैसे क्रिएट करते हैं, इसे आज हम एक फोटोशूट के डेमो के द्वारा समझने की कोशिश करेंगे, ताकि आपके जो फंडामेंटल्स हैं टेक्निकल, यानी कि जो टेक्निकल साइड है फोटोग्राफी की, उसे समझने में थोड़ी सी आसानी होगी। तो आज जो भी स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा उसे आपको एज it is follow करना है और हमेशा के लिए आपका ये जो प्रॉब्लम है शैलो Depth Of Field का वो सॉल्व हो जाएगा। तो step number one, use wide aperture. अब देखिए वाइड अपर्चर से क्या मतलब है कि जो अपर्चर होता है उसे हम एफ नंबर, एफ नंबर्स में काउंट करते हैं, जैसे कि F one point eight, one point four, F two, F two point eight वगैरह वगैरह, F four, four, F four point five, F five point six वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर अगर आप एफ नंबर यानी कि आपका अपर्चर जितना वाइड होगा, यानी कि एफ वन पॉइंट टू से लेके एफ टू पॉइंट एट तक अगर आप वाइड अपर्चर यूज़ कर रहे हो तो जितना वाइड अपर्चर यूज़ करोगे उतनी जो है शैलो Depth Of Field आप अपने पोर्ट्रेट्स में क्रिएट कर पाओगे। अभी हम देखेंगे शूट करके तो आप अच्छे से समझ जाओगे। तो यहाँ पर जितना अपर्चर वाइड होगा यानी कि जितना बड़ा होल होगा आपके लेंस के अंदर, उतनी जो लाइट है वो आपका लेंस जो है कैमरा के अंदर एंटर करने के लिए अलाउ करेगा, और जितनी लाइट जब कैमरा में एंटर होगी तो उतनी बेहतरीन जो है शैलो Depth Of Field जो है वो क्रिएट होती है फोटो में। Step number two, choosing right portrait lens. अब यार राइट पोर्ट्रेट लेंस से क्या मतलब है, दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि फोकल लेंथ क्या आप यूज़ कर रहे हैं, दूसरा आपको ध्यान रखना है कि जो भी लेंस आप ले रहे हैं अपने लिए उसके अंदर आपको मैक्सिमम वाइड अपर्चर कितना मिल रहा है। तो बात करें अगर फोकल लेंथ की तो प्राइम लेंस की अगर हम बात करें तो फिफ्टी एम एम एंड अबव आप लेंस लीजिए, जैसे कि हो गया आपका फिफ्टी एम एम का वन पॉइंट एट लेंस या एटी फाइव एम एम या वन थर्टी फाइव एम एम या हंड्रेड एम एम या टू हंड्रेड एम एम। तो जितने फोकल लेंथ हायर होगी उतने आप अच्छी शैलो Depth Of Field जो है वो क्रिएट कर पाएंगे। आज फिलहाल जो है मैं शूट कर रहा हूँ एटी फाइव एम एम के साथ में, तो यहाँ मुझे जो मैक्सिमम वाइड अपर्चर मिल रहा है वो मिल रहा है वन पॉइंट फोर का। तो अच्छी खासी शैलो Depth Of Field मैं क्रिएट कर पाऊंगा, मैं भी आपको शूट करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, अगर आप फास्ट जूम लेंसेज यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर मिनिमम एफ टू पॉइंट एट तो होनी ही चाहिए, एंड सत्तर दो सौ का लेंस है वो एक आइडियल लेंस रहता है अगर आपको अच्छी खासी शैलो Depth Of Field अपने पोर्ट्रेट्स में क्रिएट करनी है। अब तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है दोस्तों पोजीशन your subject. अब यहीं पर सबसे ज़्यादा लोग जो है वो गलती कर जाते हैं। अब आपने एक अच्छा लेंस भी यूज़ कर लिया, सही पोर्ट्रेट लेंस, आपके पास में वाइड अपर्चर वाला लेंस भी आ गया, और यहाँ पर आपने जो है अगर अपने सब्जेक्ट को ठीक से पोजीशन नहीं किया, जैसे कि अभी मैं आपको गलती करके दिखा रहा हूँ ताकि आप समझ पाएँ।
अब यहाँ पर मैंने इनको खड़ा किया है। आज हमारे साथ गिट्टन भाई शूट कर रहे हैं, यहाँ पे काम करते हैं, बट मुझे इनका थोड़ा स्किन टेक्सचर अच्छा लगा तो मुझे लगा पोर्ट्रेट थोड़ा अच्छा निकल के आएगा। तो अभी हमने गिट्टन भाई को खड़ा किया है यहाँ पर। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ क्या कहना चाह रहा हूँ। एक पिक्चर में लेता हूँ पोर्ट्रेट, और यहाँ पर सही लेंस है, सही मैंने वाइड अपर्चर पे मैं शूट कर रहा हूँ। लेते हैं एक पिक्चर, और यहाँ पर मैंने लिया है एक पोर्ट्रेट। तो आप देख रहे हैं कि पोर्ट्रेट जो है वो अच्छा निकल के आया है, बैकग्राउंड भी जो है अच्छे से ब्लर हो रहा है एफ टू पॉइंट एट के ऊपर। बट आप देखोगे कि वो जो Depth Of Field है वो इतनी शैलो नहीं है, यानी कि डेप्थ जो है उतने अच्छे से नहीं मिली। रीज़न इसकी हमने इनकी पोजीशनिंग जो है वो कम्प्लीटली रॉन्ग की है, यानी कि जो पीछे का बैकग्राउंड है और जो इनका डिस्टेंस है यानी कि सब्जेक्ट का, वो उतने अच्छे से हमने उसको ठीक ढंग से पोजीशन नहीं किया। तो यह पहली गलती हमने यहाँ ये की कि हमने अपने सब्जेक्ट को ठीक से प्लेस ही नहीं किया, यानी कि लोकेशन को हमने ठीक से रेकी नहीं की, हमने ये समझने की कोशिश नहीं की कि इस लोकेशन में, इस सीन के अंदर हम कितनी Depth Of Field क्रिएट कर पाते हैं। तो जितनी क्रिएट कर पाते थे वो हमने कर ली, बट उसके ज़्यादा हमें Depth Of Field नहीं मिली। अब हम इस गलती को सुधारेंगे और चेंज करेंगे अपनी लोकेशन को। तो अब मैं बोलूँगा थोड़ा सा गिट्टन भाई आप इधर आएंगे इस साइड में। तो अब गिट्टन भाई को हम लेते हैं यहाँ पर, देखिए इस तरह से मैं एक बार फ्रेम चेक कर लेता हूँ सीन, ताकि थोड़ा सा समझाने में मुझे आसान रहेगा। हाँ, थोड़ा उससे इस साइड से पोजीशन लीजिए अपना, हाँ लाइक this. तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने जैसे ही इनको खड़ा किया है तो अब गिट्टन भाई और जो पीछे की जगह है आप देख पा रहे हो पीछे अच्छी खासी जो है हमें डेप्थ मिल रही है, यानी कि जो बैकग्राउंड और सब्जेक्ट में जो है वो काफ़ी डिस्टेंस है। तो अब पहला एडवांटेज हमें क्या मिलेगा कि जब हम इन्हें फोकस करेंगे, यानी कि हमारा फोकस इनके ऊपर जब लॉक होगा तो जो शैलो Depth Of Field है वो अच्छे से क्रिएट होगी, because जो बैकग्राउंड है और सब्जेक्ट है उसके बीच में काफ़ी डिस्टेंस है। तो ये एक पहली चीज़ होती है जब हमको एक अच्छी शैलो Depth Of Field मिलती है। दूसरा एडवांटेज हमें तब मिलेगा जब हम अपने अपर्चर को जितना ज़्यादा है वाइड करेंगे। तो मैं अभी शूट करूँगा 1.4 पे, तो जो डेप्थ है वो और भी एनहेंस होगी, और भी अच्छे से डेप्थ हमको मिलेगी, यानी कि बैकग्राउंड और भी अच्छे से ब्लर होगा और हमारा जो पोर्ट्रेट है वो काफ़ी खूबसूरती से निकल के आएगा। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यानी कि उसके बाद मैं कहूँगा चौथा स्टेप है, वो है go close to your subject. तो आपका जो लेंस है और जो आपका सब्जेक्ट है वो जितना आपस में करीब होंगे उतनी Depth Of Field, यानी कि पीछे का जितना हिस्सा है वो और भी ज़्यादा ब्लर होता जाएगा। तो इस बात को आप ध्यान रखिए कि आप कितनी फोकल लेंथ का यूज़ कर रहे हैं और आप कितना क्लोज आप अपने सब्जेक्ट के जा सकते हैं। तो जितना क्लोज जाएंगे उतना ही शैलो Depth Of Field आपके पीछे क्रिएट होगी। तो मैं एक आपको पिक्चर लेके दिखाता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। गिट्टन भाई रेडी? हाँ, थोड़ा सा टिल्ट बॉडी, और यहाँ पर जो है अब मैं फोकस कर रहा हूँ इनके आईज़ के ऊपर। और अब आप देख रहे हैं जो मेरी camera settings है वो मैंने रखी है यहाँ पर 1.4 पे मैं ले रहा हूँ और करीब 4000 मेरी शटर स्पीड है, आईएसओ मैंने रखा है 100 का। और अब आप देखेंगे फोर वन पॉइंट फोर इसलिए क्योंकि मैक्सिमम अपर्चर मुझे वाइड इसमें इतना ही मिल रहा है। और ऑटो फोकस में शूट कर रहा हूँ, हमेशा आइस पे फोकस को लॉक करिए। लेते हैं एक पिक्चर, एक पिक्चर और लेता हूँ मैं, और यहाँ पे एक मैं जो है पोर्ट्रेट मोड पे और लेता हूँ, थोड़ा सा और मैं क्लोज जा रहा हूँ ताकि और अच्छी से डेप्थ मिले। पोर्ट्रेट में थोड़ा सा और क्लोज जा सकता हूँ। वेरी नाइस। तो यहाँ पर आपने देखा दोस्तों कितने अच्छे से हमने जो है शैलो Depth Of Field को क्रिएट किया। हमारा सब्जेक्ट कम्प्लीटली सेपरेट हुआ बैकग्राउंड से, एक खूबसूरत हमें पोर्ट्रेट मिला और जो डिटेलिंग है वो बहुत ही खूबसूरती से नज़र आई। अब यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हैं, अगर आपको और भी शैलो Depth Of Field चाहिए और भी थोड़ा सा आपको सब्जेक्ट को और भी डेप्थ दिखाना है, तो यहाँ पर आप जो है मैनुअल फोकस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पिक्चर में वो भी लेके आपको दिखा देता हूँ। मैनुअल फोकस से ये होता है कि आप जहाँ फोकस करेंगे सिर्फ वहीं पे फोकस होगा, बाकी की डेप्थ जो है वो अच्छे से आपको जो है एनहेंस होगी, यानी कि शैलो Depth Of Field और भी अच्छे से नज़र आएगी। तो एक मैं लेता हूँ यहाँ पे, देखिए मैनुअल फोकस के ऊपर, और थोड़ा सा मैं जाता हूँ पास में। ये मैंने मैनुअल फोकस कर दिया है यहाँ पे, और अब लेते हैं पिक्चर। वेरी नाइस, होल्ड। हाँ गिटन भाई, आंखें बंद मत करिए। तो यहाँ पर हमने एक मैनुअल फोकस पे भी पिक्चर लिया है और आप देख पा रहे हैं कि पिक्चर हमें कितना अच्छा, कितनी अच्छी Depth Of Field के साथ में जो हमें फ़ोटोज़ मिली हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आप जब भी फ़ोटो शूट करें इस तरह से, जब आपको पोर्ट्रेट में आपकी Depth Of Field आपको चाहिए, तो आप लोकेशन की रेकी ज़रूर करिए। देखिए कितने इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड्स आपको वहाँ मिल रहे हैं। तो क्योंकि बैकग्राउंड भले ही ब्लर हो रहा हो, लेकिन अगर उसका टेक्सचर अच्छा होगा, उसके अंदर जो है कलर्स अच्छे होंगे, उसमें डेप्थ अच्छी होगी, तो आपका जो सब्जेक्ट है वो बहुत खूबसूरती से निकल के आएगा। तो कुछ मैंने मॉडलिंग पोर्टफोलियो पर पिक्चर लिए थे इस तरह से बैकग्राउंड को ब्लर करके आप यहाँ देख पा रहे हैं, वो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर लिए थे। तो अब आपको समझने में थोड़ी सी आसानी आई होगी कि भाई उस तरह की फ़ोटोज़ मैंने कैसे शूट किए। तो बहुत ही आसान टेक्निक है, बट आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। उम्मीद है आज इस वीडियो के अंदर आपको काफ़ी एक इंसाइट मिली होगी किस तरह से हम शैलो Depth Of Field है उसे मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं। एक बार जल्दी से रिकैप करता हूँ। Maximum wide aperture, go close to your subject, distance from the subject and the background should be vast, यानी कि काफ़ी काफ़ी सारा डेप्थ होना चाहिए, तो और भी आपको अच्छी डेप्थ वाली फील्ड पिक्चर्स मिलेंगी। Use auto and manual focus both according to your own convenience. और अगर आप एक बिगनर हैं, आपको ये सब समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सीधा जो है अपर्चर प्रायोरिटी मोड पे अपने कैमरा को डालिए और वहाँ पर आप 1.4, 1.8 या 2 जो भी आपका मैक्सिमम वाइड अपर्चर उसे चुन लीजिए। शटर स्पीड जो है वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेगा और जो आईएसओ है उसे आप ऑटो पे डाल दीजिए और बैकग्राउंड को आप अच्छे से ब्लर कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलता है फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.